बात कुछ ऐसी है कि इस पर चर्चा जरूरी है। दरअसल देश के जाने माने वकील और सामाजिक कार्यकर्ता prashant bhushan supreme court में अवमानना के दोषी ठहराए जा चुके हैं, जिसके बाद 25 अगस्त को सजा का ऐलान होना था, लेकिन अब कोर्ट ने prashant bhushan की सजा पर अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। prashant bhushan अपने दो विवादित ट्वीट्स की वजह से अवमानना के दोषी ठहराए गए हैं, जिसमें उन्होंने chief justice S A Bobde और सुप्रीम कोर्ट पर टिप्पणी की थी। prashant bhushan के ट्वीट्स के खिलाफ एक याचिका भी सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की गई थी, लेकिन सर्वोच्च अदालत ने भूषण के ट्वीट्स को खुद संज्ञान में लेते हुए नोटिस जारी किया और अंततः 14 अगस्त को सुनवाई पूरी करके अवमानना का दोषी करार दिया। इसके बाद कोर्ट ने prashant bhushan को माफी मांगने और अपने tweet पर खेद जताने के लिए भी कहा था, लेकिन prashant bhushan ने माफी मांगने से इनकार कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट का मानना है कि भूषण के ट्वीट्स से सुप्रीम कोर्ट की गरिमा को धक्का लगा है। वहीं prashant bhushan का कहना है कि उन्होंने अपने tweet में जो कुछ लिखा उसे वो हकीकत मानते हैं और उसमें उनका विश्वास है, जिसे जाहिर करने का अधिकार उन्हें देश के संविधान और लोकतंत्र से मिलता है। तो सवाल उठता है कि क्या अवमानना के दोषी prashant bhushan का मामला पंच परमेश्वर जैसी छवि वाले अदालत के लिए एक चुनौती बन गया है, जिन्हें कोर्ट सजा दे या न दे, माफी दे दे, मगर ये अवमानना मामला न्यायपालिका के लिए मील का पत्थर साबित होगा। नमस्कार, Hamari Rai में आपका स्वागत है। मैं हूं राजीव। तो prashant bhushan से जब कोर्ट ने माफी मांगने के लिए कहा तो उन्होंने अपने लिखित जवाब में कहा था कि मेरा बयान पर्याप्त सोच और समझ के बाद दिया गया है। उन्होंने कहा कि मुझे अपने बयान पर पुनर्विचार नहीं करना है, इसीलिए मुझे विचार करने के लिए समय देने का कोई उपयोगी उद्देश्य नहीं होगा। मेरे tweet कुछ भी नहीं थे, बल्कि हमारे गणतंत्र के इतिहास के इस मोड़ पर जिसे मैं अपना सर्वोच्च कर्तव्य मानता हूं, उसे निभाने का एक छोटा सा प्रयास थे। मैंने बिना सोचे समझे tweet नहीं किया था। ये मेरी ओर से निष्ठा रहित और अवमाननापूर्ण होगा कि मैं उन ट्वीट्स के लिए माफी की पेशकश करूं जिन्होंने उन्हें व्यक्त किया, जिन्हें मैं अपने वास्तविक विचार मानता रहा हूं और जो अब भी हैं। इसीलिए मैं केवल विनम्रतापूर्वक वही कह सकता हूं जो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने अपने ट्रायल में कहा था, मैं दया नहीं मांगता, मैं उदारता की अपील नहीं करता, इसीलिए मैं यहां हूं। इसीलिए किसी भी दंड जो कि न्यायालय ने अपराध के लिए निर्धारित किया है के लिए मुझे कानूनी रूप से दंडित किया जा सकता है और जो मुझे प्रतीत होता है कि वो एक नागरिक का सर्वोच्च कर्तव्य है। आपको बता दूं कि prashant bhushan ने 27 जून को न्यायपालिका के 6 वर्ष के कामकाज को लेकर एक टिप्पणी की थी, जबकि 22 जून को शीर्ष अदालत के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश एस एस ए बोबड़े और 4 पूर्व मुख्य न्यायाधीशों को लेकर दूसरी टिप्पणी की थी, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने prashant bhushan को 14 अगस्त को दोषी ठहराया था।
खैर, इसके बाद सर्वोच्च अदालत ने दोषी prashant bhushan को तीन दिन का समय दिया, लेकिन भूषण ने अपने लिखित जवाब में फिर से दोहराया कि वो माफी नहीं मांगेंगे। इसके बाद 25 अगस्त को जब सजा सुनाने की बारी आई, तब भी उन्हें आधे घंटे तक सोचने, विचारने और माफी मांगने का समय अदालत की तरफ से दिया गया। इस पर भी जब prashant bhushan माफी मांगने के लिए तैयार नहीं हुए, तब जस्टिस अरुण मिश्रा की बेंच ने इस फैसले को सजा के लिए सुरक्षित रख लिया। इससे पहले prashant bhushan ने सोमवार यानी 24 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट में अपना जवाब दाखिल किया, लिखित जवाब दाखिल किया। prashant bhushan ने कहा, मेरा बयान सद्भावनापूर्ण था। अगर मैं इस कोर्ट के समक्ष अपने बयान वापस लेता हूं तो मेरा मानना है कि अगर मैं एक ईमानदार माफी की पेशकश करता हूं तो मेरी नज़र में मेरी अंतरात्मा और उस संस्थान की अवमानना होगी जिसमें मैं सर्वोच्च विश्वास रखता हूं। इसके बाद 25 अगस्त को दोनों पक्षों की तरफ से जोरदार बहस सुनने को मिली। सुनवाई के दौरान जस्टिस मिश्रा ने कहा कि भूषण के बयानों और उनके स्पष्टीकरण को पढ़ना दुखदायक है। उन्होंने कहा कि prashant bhushan जैसे 30 साल अनुभव वाले वरिष्ठ वकील को इस तरीके से व्यवहार नहीं करना चाहिए। मैंने वकीलों को पेंडिंग केसों में प्रेस में जाने को लेकर फटकार भी लगाई है। कोर्ट के एक अधिकारी और राजनीतिज्ञ में अंतर है। प्रेस में जाना prashant bhushan जैसे वकीलों के tweet में वजन होना चाहिए, ये लोगों को प्रभावित करता है। जस्टिस मिश्रा ने कहा कि हम इस आधार पर आदेश नहीं देने जा रहे हैं कि भूषण के समर्थन में कौन है और कौन नहीं। आप यानी भूषण सिस्टम का हिस्सा हैं, आपकी गरिमा जजों के जैसी अच्छी है। यदि आप एक दूसरे को इस तरह खत्म करेंगे, लोगों का सिस्टम में भरोसा नहीं होगा। जस्टिस मिश्रा ने कहा, हम स्वस्थ आलोचना का स्वागत करते हैं, लेकिन हम आलोचना का जवाब देने के लिए प्रेस में नहीं जा सकते हैं। एक जज के रूप में मैं कभी प्रेस में नहीं गया। हमें इस नीति का पालन करना है। ऐसा मत मानिए कि हम किसी को आलोचना से रोक रहे हैं। हर कोई सुप्रीम कोर्ट की आलोचना कर रहा है। क्या हमने कोई एक्शन लिया है? प्रशांत के खिलाफ अवमानना का दूसरा केस 11 सालों से लंबित है। क्या हमने कोई एक्शन लिया है? जस्टिस मिश्रा ने कहा कि कार्यकाल खत्म होने से पहले ये सब देखना दुखद है। आपको बता दूं कि जस्टिस मिश्रा का कार्यकाल 2 सितंबर को खत्म हो रहा है। सुनवाई के दौरान prashant bhushan के वकील इधर राजीव धवन ने कोलकाता हाई कोर्ट के एक पुराने फैसले का ध्यान दिलाया और कहा कि अदालत ने ममता बनर्जी को कोई सजा नहीं दी, जिन्होंने कहा था कि सारे न्यायाधीश भ्रष्ट होते हैं। राजीव धवन ने अदालत से कहा कि prashant bhushan को शहीद मत बनाइए। इससे पहले सरकार ने prashant bhushan पर नरमी दिखाई। अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने सुप्रीम कोर्ट से गुजारिश की कि भूषण को चेतावनी देकर छोड़ दिया जाए। अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि उन्हें चेतावनी देकर छोड़ दिया जाए, बता दिया जाए कि भविष्य में फिर ऐसा न करें। सुप्रीम कोर्ट ने वेणुगोपाल से पूछा कि बताइए क्या करना चाहिए, हमें अलग बयान की उम्मीद थी। सरकार के वकील ने कहा कि कई मौजूदा और पूर्व जजों ने हायर जुडिशरी में भ्रष्टाचार पर कमेंट किया है, इसीलिए भूषण को भी चेतावनी देकर छोड़ दिया जाए, सजा न दी जाए।
तो prashant bhushan के माफीनामे के इस इनकार ने बहुतों को प्रभावित किया और उनकी तुलना महात्मा गांधी से लेकर नेल्सन मंडेला तक से होने लगी है। देश के वरिष्ठ वकीलों सहित कम से कम 1500 से अधिक वकीलों ने सुप्रीम कोर्ट से न्याय के हनन को रोकने के लिए सुधारात्मक कदम उठाने का आग्रह किया है। वहीं मौजूदा अटॉर्नी जनरल से लेकर के पूर्व अटॉर्नी जनरल सोली सोराबजी तक ने prashant bhushan के पक्ष में अपने तर्क दिए हैं। इससे साफ जाहिर होता है कि prashant bhushan पर अवमानना के मामले पर जो भी सजा सुनाई जाएगी वो आने वाले समय में भारतीय न्यायपालिका के लिए एक अहम मोड़ साबित होगा। तो Hamari Rai में आज बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।